जय हिंद साथियों, कैसे हैं आप लोग? हम लोग आज बात करने वाले हैं क्लास ट्वेल्थ और NDA को किस तरीके से मैनेज करें, स्पेशली जो अभी NDA 1 2024 21 अप्रैल को देने वाले हैं उनकी बात होने जा रही है। डेफिनेटली ये एक बड़ा challenging पार्ट होता है कि हम किस पे ज़्यादा ध्यान दें और अगर अगर दोनों पे ध्यान दें तो वो किस प्रकार से मैनेज करें। तो मैं प्रयास करूंगा, जो अभी तक मेरा अनुभव है, किस तरीके से बेस्ट यूटिलाइजेशन हो सकती है, क्योंकि मैंने भी अपने ट्वेल्थ के साथ साथ ही NDA क्रैक किया था, एयरफोर्स फाइनल सिलेक्शन लिया था। तो डेफिनेटली अगर मैंने किया है, कई और विद्यार्थियों को करवाया है, तो डेफिनेटली आप लोग भी कर सकते हैं। मैंने क्या फॉर्मूला यूज किया था, किस तरीके से मेरे बच्चे कर रहे हैं और पीछे जो बच्चों ने अचीव किया है मेरे गाइडेंस में, वही रूल मैं आपके लिए यहाँ पे डिकोड करने जा रहा हूँ। तो देखो भाई, क्लास सबसे पहली बात तो ये, सर ज्यादा ध्यान किस पे दें, क्लास ट्वेल्थ पे, स्पेशली पीसीएम के जो बच्चे हैं क्लास ट्वेल्थ पे ध्यान दें या NDA पे ध्यान दें? सीधा एक सेंटेंस में जवाब यह है, क्लास ट्वेल्थ पे ध्यान दो। क्यों? अगर तुम्हारा क्लास ट्वेल्थ खराब हो जाएगा, तुम्हारी एक एंट्री बेकार हो जाएगी। वो क्या है? टेक्निकल एंट्री में तुम डायरेक्टली NDA की एसएसबी कॉल ले सकते हो डायरेक्टली, ठीक है। और अगर तुमने क्लास ट्वेल्थ पे अच्छे से ध्यान दे दिया तो NDA वैसे भी आसानी से मैनेज हो जाएगा। उसकी तरकीब क्या है, क्या उसका, क्या उसकी स्ट्रैटेजी है, डिटेल से बताने जा रहा हूं। बिल्कुल पेन कॉपी के साथ बैठो, प्रॉपरली हर चीज को नोट्स बनाओ। उसके बाद भी कोई समस्या है कमेंट में बताना, I will try to make sure कि जो भी तुम्हारी समस्या है उसको हम डील करें। एक और बात, उम्मीद है आप लोग इस चैनल को रेगुलरली फॉलो कर रहे होंगे। रोज सुबह दस बज के दस मिनट से मेरी लाइव क्लासेस हो रही हैं और वो जो लाइव क्लास हो रही है वो ऑफलाइन बैच को ही साथ में लेके हो रही है। ऑफलाइन कंटेंट तुम्हें मिल रहा है इस यूट्यूब पे, ठीक है। तो उसको रेगुलरली करते रहो। उसमें जो अभी करंटली टॉपिक चल रहा है वो क्लास ट्वेल्थ का कैलकुलस ही चल रहा है, जिसमें हमने कॉन्टिन्यूटी, डिफरेंशिएबिलिटी, ये सारी बातें कर ली हैं। तो आओ चलो, let's get back to how to balance between boards and the NDA 1 2024। Let's talk about it. तो बच्चों, ये है तुम्हारे पास क्लास ट्वेल्थ का सिलेबस, राइट। ये आपकी weightage है, रिलेशंस एंड फंक्शंस आठ marks, algebra ten marks and so on, ये सब बातें आप जानते हैं, राइट। इस पे आपको हंड्रेड परसेंट ध्यान देना चाहिए। अब आज है बारह तारीख, आज बारह जनवरी को मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं। मेरे ख्याल से तेरह या चौदह तारीख को आपके पास ये चला जाएगा, पब्लिक हो जाएगा ये यूट्यूब पे, ठीक है। तो मेरा ये मानना है, अब जो समय बच गया है, तुमने अगर ठीक ठाक से पढ़ाई की है पीछे या नहीं भी की है, राइट, तो तुम्हारा अब जो काम है वो है अपनी वीकनेसेस पे वर्क करना। अब बात आती है सर वीकनेसेस कैसे आइडेंटिफाई करें? भाई मेरे, फुल सिलेबस का कंप्लीट मॉक टेस्ट देना शुरू करो, फुल सिलेबस का। इस समय पे भी बहुत सारे बच्चे ये गलती करते हैं कि वो टॉपिक बाय टॉपिक पढ़ रहे होते हैं। जो टॉपिक पढ़ रहे होते हैं वो तो बहुत बढ़िया तैयार हो जाता है, लेकिन जैसे उस टॉपिक को पढ़े हुए एक हफ्ता दो हफ्ता होता है, फिर से वो भूलने लग जाते हैं। तो मेरा ये कहना है, अगर तुम कंप्लीट सिलेबस पे ग्रिप चाहते हो, पकड़ चाहते हो, तो तुम्हें कंप्लीट सिलेबस का मॉक टेस्ट देना पड़ेगा। मैं स्ट्रांगली रिकमेंड करूंगा कि अब लगभग तुम्हारे पास पैंतालीस से साठ दिन है टोटल एग्जाम, मेन एग्जाम्स को लेकर के, अगर मैं पहले बोर्ड्स की बात कर रहा हूं तो, ठीक है।
तो आप कम से कम 10-10 टेस्ट हर सब्जेक्ट के लगा के जाइए, स्पेशली पीसीएम के 10-10 कंप्लीट मॉक टेस्ट। जब तुम 3 से 4 मॉक टेस्ट लगा चुके होगे तो तुम्हें रियल एनालिसिस पता लगेगी कि क्या तुम्हारी कमियाँ हैं, क्या तुम्हारी स्ट्रेंथ्स हैं। एक दो टेस्ट में मेरे भाई नहीं पता लगती, राइट। कई बार तुम्हें ऐसा भी लगता है, बच्चे कहते हैं सर पेपर बड़ा लेंदी है, इतना लेंदी है सर पेपर हो ही नहीं पा रहा, मतलब आता तो है लेकिन हो नहीं पा रहा। भाई पेपर लेंदी नहीं है, आपकी स्पीड कम है। आपको स्पीड पे वर्क करने के लिए you definitely you have to practice time and again. The same paper is done by others in 2 hours and you are taking more than 3 hours. That only means कि आप स्लो हैं, पेपर लेंदी नहीं है। मेरी बात समझ पा रहे हो कि नहीं? तो कहीं ना कहीं तुम्हें इस बात को समझना पड़ेगा कि पेपर के हिसाब से हमें एडजस्ट करना है, पेपर हमारे हिसाब से एडजस्ट नहीं होने वाला। Are you getting my point? And I am very sure you agree to this. ठीक है, तो इसीलिए आप ढेर सारे टेस्ट दीजिए, एक सिस्टम बना लो, रोज सुबह 10:30 बजे से लेकर के 1:30 बजे तक टेस्ट दिया करो, हर रोज बोर्ड पैटर्न पे। ठीक है, बोर्ड पैटर्न पे ध्यान रखना। मैं अभी NDA की बात करूँगा, क्या तुम्हारी स्ट्रैटेजी होगी, किस तरीके से लेके चलोगे और कैसे तुम सुनिश्चित करोगे कि तुम्हारा कट ऑफ क्लियर हो रहा है, तुम नंबर भी अच्छे खासे ला रहे हो। ठीक है, इस बात को मैं इस वीडियो में डेफिनेटली 100% तुम्हारे सामने लेके आ रहा हूँ। ठीक है, make sure you watch it till the end. Okay, तो ये जो तुम्हारा करिकुलम है, ये जो तुम्हारा सिलेबस है क्लास ट्वेल्थ का, राइट, सीबीएसई है, आईएससी है, या फिर आप यूपी बोर्ड के या किसी और बोर्ड से भी हैं, तो यही आपका सिलेबस है, राइट। ज़्यादातर जगह पे एनसीईआरटी ही फॉलो होती है और यही सिलेबस होता है। लाइक कि कई जगह पे आईएससी में मैंने देखा है एमएल अग्रवाल फॉलो करते हैं, आर डी शर्मा वाले बच्चे जो हैं वो सीबीएसई वाले जो बच्चे हैं वो आर डी शर्मा फॉलो करते हैं, है ना। यूपी बोर्ड के बच्चे जो हैं इसी तरीके से और कुछ के सी सिन्हा वगैरह बुक, बुक भी फॉलो करते हैं। फिलहाल आप जो भी बुक फॉलो कर रहे हैं सिलेबस आपका यही है मोर और लेस। सीबीएसई ने अभी 10% सिलेबस कट जरूर से कर दिया है कोविड के दौरान से, और अभी तक भी 10% सिलेबस कट हो रहा है। जो लोग NDA क्रैक करने की सोच रहे हैं इसी बार, उनको वो डिलीटेड सिलेबस भी करना है। ठीक है, मॉक टेस्ट जब दे रहे हो तो कोई दिक्कत ही नहीं है, अपडेटेड बुक ले लो, दो ढाई सौ रुपए की बुक मिल जा रही है मार्केट में किसी की भी। मैं करंटली मैंने सजेस्ट किया है कि आप अरिहंत की बुक ले सकते हैं, 15 ईयर्स की, उसमें जो है as per the latest syllabus of CBSE, CBSE वालों के लिए मैंने अरिहंत सजेस्ट किया है और आईएससी वालों के लिए मैंने ओसवाल सजेस्ट किया है। तो आप अकॉर्डिंगली जो है बुक अपने लिए सेलेक्ट कर सकते हैं, उसको कर सकते हैं। रोज एग्जाम टाइम पे 10:30 से लेकर के और 1:30 बजे तक रोज टेस्ट दो, एवरी डे। एक दिन मैथ्स, अगले दिन फिजिक्स, अगले दिन केमिस्ट्री, पीसीएम, पीसीएम, इस तरीके से हफ्ते में तुम 2 टेस्ट दे पाओगे एक सब्जेक्ट के। संडे को इंग्लिश दिया करो, ठीक है। डोंट टेक एनीथिंग लाइटली, हर चीज को फोकस में रखो, हर चीज को बढ़िया लेके चलो, क्योंकि एक साइंस के बच्चे के लिए पीसीएम के लिए पीसीएम ही सबसे जरूरी है। इंग्लिश इंपॉर्टेंट है स्कोर करने के लिए, इसलिए मैं कह रहा हूं इग्नोर मत करो, संडे को एक दिन उसको भी दो, ठीक है। Try to strike a balance, okay. Now अब अगर हम ट्वेल्थ का सिलेबस बढ़िया से करते हैं तो क्या क्या बेनिफिट है, NDA में क्या बेनिफिट है, फाइनल सिलेक्शन के क्या चांसेस हैं, right. Let's talk also about this. तो अगर तुमने क्लास ट्वेल्थ के सिलेबस को बढ़िया से किया है, राइट, तुमने अच्छे से सारे सैंपल पेपर्स किए हैं, स्पेशली मैथ्स का, फिजिक्स का, केमिस्ट्री का, इंग्लिश का भी, ठीक है, बढ़िया से किया है, तो तुम्हारा भाई तुम्हारा एक बेस तैयार है। मैं ये मानता हूं कि इलेवेंथ तुम्हारा थोड़ा वीक रह गया था, 80% बच्चों का वीक रह जाता है, 20% ही होते हैं जो इलेवेंथ से ही मेहनत करना शुरू कर देते हैं। 80% बच्चे झटका खाने के बाद ट्वेल्थ में मेहनत करना शुरू करते हैं, 80% में नहीं शुरू करते, 50% शुरू करते हैं, बाकी 30% तो अब शुरू करने वाले हैं, राइट। सर अब क्या करें ये बताओ। तो भाई जो मैं बता रहा हूँ तुम्हारे लिए भी एप्लीकेबल है, सही तरीके से अप्लाई करो, तुम पे भी अप्लाई हो जाएगा। अगर तुम 50% की रेंज में हो, 70-75 के रेंज में आ जाओगे, जो 80 के रेंज में वो 90 प्लस 95 प्लस की रेंज में चले जाएंगे, ठीक है। तो नंबर वन क्या मैंने बताया, रोज टेस्ट देना है 10:30 से लेकर के 1:30 बजे तक। क्यों यही टाइम क्यों बता रहा हूं? Because this is the time when you will be facing your actual exam, right. इसी समय तुम एक्चुअल एग्जाम दे रहे होगे। होता यह है, I am a student of psychology, eleventh twelfth में जैसे आप पीएचई और कंप्यूटर साइंस लेते हैं, मैंने साइकोलॉजी पढ़ी थी इलेवेंथ क्लास, इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास में। तो मुझे ये सिखाया गया था कि हमारा ब्रेन जो है वो अकॉर्डिंगली ट्रेन कर लेता है, राइट। अगर रोज दोपहर में लंच करने के बाद मुझे 2 बजे आधे घंटे की नैप लेने की आदत है, सोने की आदत है, तो मेरा माइंड ऑटोमेटिकली 2 बजे जो है ना वो सोना चाहेगा, राइट। अगर उस समय मेरा किसी दिन एग्जाम पड़ गया तो मैं, मेरा माइंड उस अपने ब्रेन पीक पे नहीं होगा, right, it won't be working at its best pace, ठीक है। तो उसी तरीके से एक हैबिट हो जाती है, माइंड अपने आप को ट्रेन कर लेता है, बॉडी, राइट, जो हमारे इंस्टिंक्ट्स हैं वो अपने आप को ट्रेन कर लेते हैं, the way we train our self as per the daily routine. तो जब तुम 10:30 से लेकर के 1:30 बजे तक हर रोज टेस्ट दे रहे होगे ना, तो एक बड़ी अच्छी बात ये होगी कि तुम्हारा ब्रेन अपने आप को ट्रेन कर लेगा कि हाँ इस टाइम पे मुझे एक्टिव रहना है, एकदम अलर्ट रहना है, और हर टेस्ट को एक्चुअल Board exam की तरह देना, ठीक है। अपनी गलतियों सही तरीके से टेस्ट देना, right, keep a analogue watch, उस वॉच के साथ साथ आप बढ़िया से टेस्ट दीजिए। टेस्ट जब खत्म हो जाए 1:30 बजे, उसके बाद आप उठो प्रॉपर तरीके से, take a gap of 15 minutes, half an hour, उसके बाद उसको प्रॉपरली चेक करो, इवेल्युएट करो। अगर तुम्हारे पास कोई टीचर है तो उनसे इवेल्युएट कराने में हेल्प करो। और जो जो तुम्हारी कमियां निकल के आई, हर बार अपनी कमियों को आइडेंटिफाई करो कि हाँ ये ये टॉपिक्स हैं जिसमें मेरे से गलतियां हो रही हैं, मैं कॉन्सेप्ट्स कर नहीं पा रहा हूँ, क्वेश्चंस अप्लाई नहीं कर पा रहा हूँ, फिर उस पर तुम मेहनत करो। हर बार you have to repeat this thing, right. Appear in the test, identify your weak areas, work on it, work on it, बार बार उसको प्रैक्टिस करो, ठीक है। जब ऐसा करोगे तो 5 6 8 टेस्ट के बाद तुम्हें रियलाइज होगा कि हाँ अब थोड़ा सा बढ़िया जा रहा है स्कोर। तो इनिशियली अगर स्कोर कम भी रहता है तो बैक योर सेल्फ, अपने आप को बैक करो, ठीक है। Automatic, it takes time, Things doesn't happen overnight, ठीक है। जिससे भी जो भी बच्चा अभी अच्छा स्कोर कर रहा है वो इसलिए अच्छा कर रहा है क्योंकि उसने पीछे मेहनत की है। अगर तुम्हारा अच्छा स्कोर नहीं आ रहा है तो हैव सम पेशेंस, एफर्ट लगाओ, स्कोर बढ़ेगा, अभी भी बढ़ेगा, ठीक है। Be positive and put your action in the right direction. सही दिशा में काम करोगे तो रिजल्ट अच्छा आएगा, ध्यान रखना मेरी बात, ठीक है। ओके, अब बात आती है कि सर इस सिलेबस को करके NDA में कितना उद्धार होने वाला है, हमारा स्ट्रैटेजी हमारी क्या होने वाली है। तो एक चीज तो क्लियर है, तुम अपने बोर्ड पे फोकस कर रहे हो, कोई सेकंड चॉइस नहीं है, ठीक है। क्यों? एक एंट्री तुम्हें डायरेक्टली मिल रही है एसएसबी की, रिटर्न देना ही नहीं पड़ेगा। पीसीएम के बच्चों को तो डायरेक्ट एंट्री मिल रही है ना। You will be straight away getting SSB if you are getting a good good marks in PCM. अगर तुम्हारे पीसीएम में अच्छे नंबर हैं तुम्हें स्ट्रेट एसएसबी कॉल आएगी, टेक्निकल एंट्री आती है, मैं बता देता हूँ यहीं पे ही, राइट। आप उसमें अप्लाई करेंगे, नोटिफिकेशंस कम्युनिटी में मैं अक्सर डालता रहता हूँ, आप टच में बने रहिए। चैनल सब्सक्राइब नहीं है तो कर लो भाई, रेलेवेंट चीजें ही देता हूँ मैं तो हमेशा इस चैनल पे, ठीक है ना। तो आप वहां पे देख लेंगे कि आप डायरेक्टली आपको एसबी कॉल आ जाएगी, directly without giving in any of the exam, without appearing in any of the exam. Okay, now इस बार जो NDA भर चुके हैं, बिकॉज अब तो डेट निकल गई, जिन्होंने भर दिया भर दिया, जिन्होंने नहीं भरा उन्होंने नहीं भरा, अब वो सितंबर में देंगे, ठीक है। तो रिलेशंस एंड फंक्शंस एक ऐसा टॉपिक है जिससे डायरेक्ट क्वेश्चंस तो चार से लेकर के दस तक होते हैं। रिलेशंस एंड फंक्शंस में तुम्हारे पास रिलेशन फंक्शन, साथ में ट्रिग्नोमेट्री, इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन, ये सारी चीजें आती हैं। कंपोजिशन ऑफ फंक्शंस, बहुत सारे, बहुत कुछ सिलेबस से हटा भी दिया गया है सीबीएसई में, बट अदरवाइज किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में तो वो कंप्लीटली ही आता है बच्चों, देयर इज कंप्लीटली सब कुछ हो जाती है, ठीक है। तो ऑलमोस्ट अगर आप मेरी नजर से देखें तो रिलेशंस एंड फंक्शन से चार से लेकर के और आठ सवाल तक आपको यहाँ पे मिलेंगे, राइट, NDA के एग्जाम में। ये तो आपका बोर्ड का हो गया, यहाँ मैं NDA की वेटेज साथ साथ कवर कर रहा हूँ, ठीक है। अलजेब्रा मेनली अगर मैं क्लास ट्वेल्थ के रेफरेंस से बात करता हूं तो it means matrices and determinants, right, matrices and determinants, तो आव्यूह और सारणिक हिंदी में कहते हैं। तो ये जो आपका मैट्रिसेस और डिटर्मिनेंट है, ये लगभग अगर तुम देखोगे अपने NDA Exam में तो इसमें भी आठ से बारह क्वेश्चंस कहीं नहीं जाते, राइट। मैं ये जो नंबर्स तुम्हें दे रहा हूं ये पिछले छह सात साल का मैं एवरेज लेके चल रहा हूं। अगर तुम थोड़ा बढ़िया से एनालाइज करोगे, जैसे कि मैं एज अ टीचर एनालाइज करता रहता हूं, तो कुछ ऐसे topics हैं जिसका ट्रेंड नीचे भी जा रहा है और कुछ टॉपिक्स का ट्रेंड ऊपर भी जा रहा है। But at the same time I strongly feel don't go by the trend, because UPSC is known for breaking the trends.
राइट। हर बार कुछ ना कुछ ऐसा यूपीएससी करती ही करती है जो लोग उम्मीद नहीं करते हैं। तो मेरा ये मानना है अपने तरीके से अपनी स्ट्रैटेजी और प्लानिंग रखो, राइट, कि हाँ ये मेरा सेफ स्कोर है, इतना तो मेरा बनता ही बनता है, ठीक है। तो बता रहा हूं एक एक बात, हर चीज को पेन कॉपी के साथ लिख लेना, और ये पीडीएफ अगर चाहिए तो टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है, वहां पे जाके डाउनलोड भी कर सकते हो, ठीक है। ओके, कैलकुलस से अगर मैं इसको ब्रेक करूं, सबसे पहले लिमिट्स, कॉन्टिन्यूटी, डिफरेंशिएबिलिटी। आसान पोर्शन है, नॉन मैथ्स वाले बच्चे भी इसको छोड़ के ना जाएं, ध्यान रखना। लिमिट्स, कॉन्टिन्यूटी, डिफरेंशिएबिलिटी, लगभग 4 से 8 सवाल इस पे आते ही आते हैं। अगर तुमने फंक्शंस को ठीक से पढ़ा है और एनसीईआरटी से भी अगर तुमने फंक्शंस, लिमिट्स, डिफरेंशिएबिलिटी, कॉन्टिन्यूटी इतना काम कर रखा है और पीवाईक्यूज लगा रखे हैं, it is more than enough, it is more than enough, right. यहाँ जो टेलीग्राम आपको दिख रहा है, जिसमें मैं रेगुलरली लाइव क्लास लेता भी हूँ यूट्यूब पे सुबह दस बज के दस मिनट से, और रोज उसके नोट्स और असाइनमेंट्स भी बच्चों को प्रैक्टिस करने देता हूँ। तो अगर आप नए जुड़े हैं तो मैं सजेस्ट करूंगा आप वहाँ पे रेगुलरली आइए, आपको बोर्ड और साथ साथ NDA दोनों के कंप्लीट कवरेज वहाँ पे मिल रही है every day in the morning, ठीक है। बट हाँ, वो तुम्हारा टेस्ट टाइम है तो बाद में देख लेना, कोई ज़रूरी नहीं है कि मुझे अपनी लाइव क्लास में भीड़ चाहिए, मैं तो वो क्लास करता जा रहा हूँ, बहुत सारे बच्चे बाद में भी उसको फॉलो करते हैं and they accordingly ask questions as well, right, even you can do that. Okay, तो इसमें अगर मैं इसको ब्रेक करूं, राइट, जैसे कि लिमिट्स हो गया, then you have continuity and then you have differentiability, ठीक है, डिफरेंशिएबिलिटी। तो इन तीनों टॉपिक से लगभग मैं देखता हूं कि 5 से 10 क्वेश्चन तक यहाँ पे मुझे दिख जाते हैं, 5 से 10 क्वेश्चन, ठीक है। 5 तो कहीं नहीं जाते बेटा, कहीं भी नहीं जाते, 5 तो कहीं है। फिर आपका आता है डिफरेंशिएशन, अलग अलग तरह के डिफरेंशिएशन होते हैं, फिर एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव्स, फिर आपके पास इंटीग्रेशन, राइट। इंटीग्रेशन के कुछ तो डायरेक्ट क्वेश्चंस आते हैं, बिल्कुल डायरेक्ट। स्पेशल इंटीग्रल्स ध्यान से देख लेना, राइट, जो क्लासेस चल रही हैं उसी को फॉलो कर लो, तुम्हारा भला बोर्ड में भी हो जाएगा और NDA में भी हो जाएगा, ठीक है। हालांकि जो मैं क्लासेस ले रहा हूँ they are 100% focused on board NDA, reason being उसमें मैं सिर्फ NDA के ही क्वेश्चन डिस्कस करता हूँ, लेकिन हाँ कॉन्सेप्ट्स मैं कंप्लीटली करा रहा हूँ, looking into the fact that there are some student जो क्लास ट्वेल्थ में भी पढ़ रहे हैं, तो कॉन्सेप्ट मैं सारा का सारा करा दे रहा हूँ, ठीक है। नाउ तो ओवरऑल अगर आप देखें तो कैलकुलस से NDA में अगर आप सारा कुछ देखें तो लगभग अगर तुमने अच्छे से स्कूल लेवल किया है, बोर्ड लेवल अगर तुमने अच्छे से किया है, तो लगभग इसमें 35 से 42 क्वेश्चन तक आते हैं। 35 से 42 क्वेश्चंस आपको यहां से मिल जाते हैं सिर्फ कैलकुलस से, अकेले कैलकुलस से, right from limits to differential equations, सब मिला करके 35 से 42 क्वेश्चन मिल जाते हैं। सोच के देखो, अगर तुमने स्कूल लेवल पे इसको अच्छे से कर रखा है ना, लगभग कट ऑफ तो इतने पे खत्म हो जाती है बेटा।
NDA की कट ऑफ तो इतने पे ही तुम्हारी पार हो जाती है अगर तुमने अच्छे से बोर्ड स्कूल लेवल भी कर रखा है तो। और जब एक बार तुम्हारा मार्च थर्ड वीक ऑफ मार्च तक तुम्हारा मेन सारे एग्जाम्स खत्म हो जाएँगे बोर्ड के, उसके बाद you can focus only on NDA PYQs no. यही टॉपिक जो मैं अभी तुमसे फोर्सफुली कह रहा हूं कि तुम बोर्ड लेवल पे फोकस कर लो, उसके बाद मैं तुमसे कह रहा हूं कि जैसे ही तुम्हारा थर्ड वीक ऑफ मार्च तक खत्म हो जाए, मेन पेपर्स तुम्हारे खत्म हो जाए, you, you can directly shift your focus from your board to towards the NDA exam, right? It is, it is just about switching gears, है ना? किस तरीके से, किस समय हमें किस टेरेन पे, किस गियर में कौन सी गाड़ी कहाँ चलानी है, हमें पता होना चाहिए ना। तो आप उस समय फिर डायरेक्टली इन्हीं टॉपिक्स के पीवाईक्यूज करने शुरू कर दीजिए। और एक बार जब मार्च में सारे एग्जाम खत्म हो जाएं तो भी तुम्हारे पास अप्रैल के महीने में 20 दिन है, उस 20 दिन में रगड़ के सिर्फ टेस्ट देना, सिर्फ सिर्फ टेस्ट देना, ऑफलाइन टेस्ट देना। तुम जहां भी रहते हो वहां तुम्हारे पास ऑफलाइन टेस्ट सेंटर्स होंगे, आप वो ले सकते हो, right? Go for offline test. Online test NDA के लिए मैं कभी भी सजेस्ट नहीं करता हूं, गो फॉर ऑफलाइन टेस्ट। तुम्हें पेपर ऑफलाइन देना है, तुम्हें ऑफलाइन देने की प्रैक्टिस होनी चाहिए। मैंने पिछली बार भी कहा था, दो चार बच्चों ने मंगवाया भी था, दूर दूर के कैलकाटा वगैरह के बच्चे मंगवाए थे, राइट। इस बार मैं फिर से ऑफर दे रहा हूं, जिन बच्चों के पास ऑफलाइन टेस्ट सेंटर्स उनके शहर में अवेलेबल नहीं है और उनको ऑफलाइन टेस्ट देने में दिक्कत आ रही है, वो हमारे से पोस्टल सर्विस पे जो भी पोस्टल कॉस्ट होगी, फोटोकॉपी कॉस्ट होगी, उस पे हम तुम्हें सारे के सारे टेस्ट विद ओएमआर तुम्हारे घर पे भेज देंगे, राइट। और जो हमारी यहाँ पे डिस्कशन होगी टेस्ट की, उस टेस्ट में भी हम तुम्हें पार्टिसिपेट करा लेंगे, ठीक है। ऐप पे, गूगल पे, यूट्यूब पे, जहां कभी पॉसिबल है वो चीजें हम अब करेंगे। Whatever best is possible, I have always been doing it and I will keep doing it, okay. So अगर हम आगे बढ़े, वेक्टर्स और थ्री डी वेक्टर्स, थ्री डी की भी अच्छी खासी इंपॉर्टेंस होती है बच्चों। वेक्टर्स और थ्री डी अगर तुम दोनों को मिला लो, राइट, थ्री डी में तुम्हारे पास पहले तो बेसिक थ्री डी के कॉन्सेप्ट्स होंगे, उसके बाद फिर, अ, थ्री डी में तुम्हारे पास लाइन्स आएगा, प्लेन्स आएगा और स्फेयर्स आएगा। स्फेयर्स हमें नहीं पढ़ना है, अ, क्लास ट्वेल्थ में, तो स्फेयर्स छोटा सा टॉपिक है, पढ़ लेना, उससे दो तीन क्वेश्चन स्ट्रेट सीधे वाले बिल्कुल मिल जाते हैं। सर्कल से मिलता जुलता कॉन्सेप्ट है। अगर तुमने क्लास इलेवेंथ में कोनिक सेक्शन में सर्कल अच्छे से करा है तो फॉर श्योर तुम्हें स्फेयर्स करने में कोई परेशानी नहीं आने वाली है, ठीक है। बाकी यहाँ पे जो चीजें हो रही हैं वो तो करते ही रहो, यूट्यूब पे जो रोज सवा दस बजे मिल रही है वो तो करो ही करो, वेदर लाइव और recorded, that is your, that is up to you. You can mean if you have done things nicely, आप वन पॉइंट फाइव एक्स पे चीज़ों को देख सकते हो, आपको चीज़ें समझ में आएंगी, ठीक है। नोट्स भी आपको रेगुलरली वहां पे मिल जाते हैं, उसको फॉलो करते रहना, okay. All right, linear programming, this has everything to do with the boards. इसका कहीं कोई हालांकि इनइक्वालिटी पे बेस्ड होता है, linear programming is entirely based on inequality and graphs, ठीक है। तो इनइक्वालिटी क्लास इलेवेंथ में तुमने करी होगी, इनइक्वालिटी के क्वेश्चंस भी आपके पास NDA में मिल ही जाते हैं। डोमेन रेंज वाले जो अक्सर क्वेश्चंस होते हैं फंक्शंस के, वो इनइक्वालिटी पे बेस्ड कहीं ना कहीं होते ही होते हैं, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा कि जो भी चीजें आप यहाँ पे कर रहे हैं वो NDA में हंड्रेड परसेंट काम की है, ऐसा कोई भी एफर्ट तुम यहाँ नहीं लगा रहे जो वहां पे काम नहीं आने वाला है।
ठीक है। तो इस पे पूरा पूरा एफर्ट लगाओ, फुल एफर्ट लगाओ, NDA में सब कुछ काम आएगा, ठीक है। Probability very very important topic. तो यहाँ पे आप जब ये सब कुछ कर रहे हैं ना बेटा, राइट, थ्री डी से अगर मैं बात करूं, वेक्टर्स ऑफ थ्री डी से ऑलमोस्ट अगर मैं क्वेश्चंस की बात करूं, सो मेरा ये ओपिनियन है वेक्टर्स थ्री डी दोनों मिला करके लगभग 12 से 20 क्वेश्चन तुम यहां से उम्मीद रख सकते हो, 12 से 20 क्वेश्चन, राइट, कहां से? वेक्टर्स ऑफ थ्री डी से, ठीक है। उसके बाद फिर आपकी आती है प्रोबेबिलिटी। इस बार तो प्रोबेबिलिटी के 16 क्वेश्चन आए थे, NDA 2 2023 में 16 क्वेश्चन आए थे। मैंने एग्जाम से लगभग 10 दिन पहले ये प्रेडिक्ट किया था। अब लोग बोलते हैं सर आप 10 दिन पहले क्यों प्रेडिक्ट कर देते हो, पहले क्यों नहीं प्रेडिक्ट करते? भाई देखो एक चीज होती है ना, गट फीलिंग भी होती है। एज अ टीचर भी आपको गट फीलिंग आती है कि हाँ इस समय लगता है कि हाँ ये वाला टॉपिक ज्यादा इंपॉर्टेंट इस बार हो सकता है, तो वो gut feeling as a teacher आती है। इस बार भी हफ्ते दो हफ्ते पहले रेगुलरली फॉलो करते रहना, कुछ ना कुछ ऐसी गट फीलिंग आएगी जो मैं बता ही दूंगा आप लोगों को कि हाँ इस पे ज्यादा फोकस कर लो, इस बार मुझे लग रहा है इस पे ज्यादा आएगा। तो अक्सर जो ऐसी गट फीलिंग आती है वो 90% अभी तक तो करेक्ट ही हुई है, राइट। तो प्रोबेबिलिटी पिछली बार 16 आ गए थे, इस बार भी 8 से 12 क्वेश्चन कहीं नहीं जाते बेटा, 8 से 12 क्वेश्चन कहीं नहीं जाते। And once you are done with the boards, उसके बाद क्या करना, छोटे छोटे topics, राइट, जैसे परमुटेशन कॉम्बिनेशन, हालांकि छोटा टॉपिक नहीं है लेकिन क्योंकि वो प्रोबेबिलिटी से रिलेटेड है, राइट। इस बार तुम अगर देखोगे तो ज्यादातर क्वेश्चन जो प्रोबेबिलिटी के आए हैं वो अरेंजमेंट वाले क्वेश्चन थे, परमुटेशन के क्वेश्चन थे, राइट। तो कहीं ना कहीं अगर आप परमुटेशन कॉम्बिनेशन को बढ़िया से करते हैं तो आपकी प्रोबेबिलिटी को भी थोड़ा एक फोर्स मिलता है कि तुम उसमें अपनी एक्यूरेसी और अटेम्प्ट्स को बढ़ा सको। I hope you are getting all my points, okay. Now तो परमुटेशन कॉम्बिनेशन जब एक बार एग्जाम खत्म हो जाए तो कौन कौन से topics करने हैं, लिस्ट बना दूं, ये लो। तुम्हें सेट थ्योरी करनी है। यही क्यों बोल रहे हो सर? देखो इनका लेना देना उन टॉपिक से है जो क्लास ट्वेल्थ के topics हैं जो NDA में पूछे जाते हैं। सेट थ्योरी से कहीं ना कहीं तुम्हारे पास जो प्रोबेबिलिटी का कॉन्सेप्ट है वो काफी लिंक्ड है, तो डायरेक्ट क्वेश्चन भी तुम सेट थ्योरी के कर पाओगे और प्रोबेबिलिटी वाले क्वेश्चंस भी यहाँ से हो पाएंगे, ठीक है। Then the next I would suggest is, ये छोटे छोटे topics हैं, स्मॉल topics. Then 11th का और कौन सा तुम्हें करना है ट्वेल्थ के बोर्ड के बाद, और इसमें से ज्यादातर चीजें मैं ये यूट्यूब पे करा भी चुका हूँ या करा रहा हूँ, तो उसको फॉलो करते रहना, ठीक है। प्लेलिस्ट बनी हुई है ना, NDA 1 2024 विजेता बैच की एक प्लेलिस्ट बना रखी है, आप उसको फॉलो करते रहिए, काफी फायदा हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद फिर मैंने कहा परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन, आप इसको फॉलो कीजिए, ठीक है जी। आपने परमुटेशन कॉम्बिनेशन फॉलो कर लिया। देखो भैया बिना ट्रिग्नोमेट्री के तो कुछ भी नहीं है। तुम अगर क्लास ट्वेल्थ में अभी पढ़ रहे हो तो ट्रिगोनोमेट्री का भी मैंने कई बार कहा है, मैंने एक ना दो दो वीडियोस मैंने ट्रिगोनोमेट्री के बनाए। एक वो कि अगर भैया सब कुछ बढ़िया से समझना है, सीखना है, उसके लिए बनाया है, वो करीब एक घंटा दस मिनट का है। और एक मैंने पाँच छः मिनट का वीडियो बना रखा है कि तुम्हें सिर्फ इंपॉर्टेंट बातें रटनी है, ध्यान रखनी है कैलकुलस के हिसाब से, राइट। तो वो ट्रिग्नोमेट्री का मैंने वीडियो बना रखा है। तो बिना ट्रिग्नोमेट्री के तो बात बनती नहीं किसी भी एग्जाम में। जिस एग्जाम में भी मैथ्स आ रही है उसमें बिना ट्रिग्नोमेट्री के आप बात बना ही नहीं सकते, ध्यान रखिएगा। स्पेशली कैलकुलस में बिना ट्रिग्नोमेट्री के अच्छे सवाल कैसे कर लोगे यार। जब तुम्हें sine x into sine two x into sine three x को इंटीग्रेट करना है, बोर्ड का क्वेश्चन है, तो बिना ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज के आप इसको नहीं कर पाएंगे, राइट। मेरी बात समझ पा रहे हैं कि नहीं? तो ट्रिग्नोमेट्री तो मैंडेटरी है, ये तो तुम्हें अभी भी कर लेना चाहिए। अगर तुम्हें वो पाँच छह मिनट वाली वीडियो ढूंढने में परेशानी हो तो कमेंट कर देना, मैं लिंक भेज दूंगा कि सर वो पाँच मिनट वाली वीडियो भेज दीजिए ट्रिग्नोमेट्री की कैलकुलस वाली, आई विल शेयर इट, ठीक है, ओके। और क्या करना है तुम्हें जिससे कि तुम्हारा कंफर्मेशन हो जाए, तुम स्टैटिस्टिक्स जरूर करना बेटा, ये लास्ट मोमेंट पे है, मैं इसको यहाँ पे कराऊंगा अभी somewhere around April first week मैं प्लान कर रहा हूं कि मैं यूट्यूब पे ही करा दूंगा ताकि हर बच्चे को मिल जाए। फॉर्मूला बेस्ड होता है, बेसिक चीजें होती हैं, बस दो चार फॉर्मूले याद रखे, कोई दिक्कत नहीं आती है, आराम से स्टैटिस्टिक्स हो जाती है और वेटेज भी अच्छी खासी होती है। प्रोबेबिलिटी और स्टैटिस्टिक्स मिला के मिनिमम बीस क्वेश्चन आते ही आते हैं, याद रखना हर बार, राइट, हर बार, ठीक है। तो स्टैटिस्टिक्स भी जरूर से करना। सेट थ्योरी, लॉगरिथमिक कर सकते हो, लॉग कर सकते हो, राइट, ये भी पीछे हमने करा रखा है, बट स्टिल अगर कभी भी आपको कोई ऐसी परेशानी आए आप बता सकते हैं, राइट। बच्चे बोलते हैं सर ये टॉपिक करा दो, मैं अक्सर कोशिश करता हूँ कि ज़्यादातर रिक्वेस्ट को फॉलो कर लूँ, ठीक है। अगर तुम ऐसा करते हो, ज़रा स्कोर अपना देखो कितना तुम मैथ्स में स्कोर कर लोगे, आओ इसको ज़रा चेक करते हैं। लेट्स चेक दिस, मिनिमम कितना स्कोर हो जाएगा। चार क्वेश्चन कहीं नहीं जाते भाई, चार ही मान लो मिनिमम, आठ लगा लो यहां पर, ठीक है, इधर पैंतीस है, चलो ये पच्चीस ही मान लो, मान लेते हैं कि भाई कैलकुलस में तुम पच्चीस ही क्वेश्चन सही कर पाते हो, ठीक है। थ्री डी वगैरह में हमारे पास लगभग बारह क्वेश्चन, चलो दस क्वेश्चन यहाँ लगा लो, ठीक है। और उसके बाद प्रोबेबिलिटी के चलो पांच ही क्वेश्चन यहाँ लगा लो, ठीक है। कितने हो गए भैया इस तरफ, इधर हो गया तुम्हारे पास तीस, चालीस और ये forty two, forty two questions minimum मैंने बताया तुम्हें, ये this is the minimum that you will be doing, right, this is the minimum that you will be doing, है ना। And don't forget to write the test, test करना मत भूलना। अभी बोर्ड लेवल और जैसे ही बोर्ड खत्म हो जाए तुरंत NDA पे स्विच कर लेना, राइट। जितने ज्यादा टेस्ट कर लोगे उतना बढ़िया। हमारे पास करीब पच्चीस छब्बीस टेस्ट पड़े हैं NDA के, बाईलिंगुअल, इंग्लिश हिंदी दोनों भाषाओं में, तो आप जिस भाषा में भी चाहते हैं उस लैंग्वेज में आपको दे देंगे। हमारे तो असाइनमेंट्स भी बाईलिंगुअल होते हैं, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे यूपी बोर्ड से आते हैं पढ़ने के लिए, बहुत सारे बच्चे सीबीएसई आईएससी से होते हैं, तो we have to keep our classes bilingual, right. तो अकॉर्डिंगली उसी तरीके से हम लोगों ने टेस्ट सीरीज, असाइनमेंट्स, हर चीज़ वैसी प्रिपेयर कर रखी है, तो उसका आप फ़ायदा ले सकते हैं। इनकेस आप कहीं दूर बैठे हैं, you can get in touch with us. ऊपर एक व्हाट्सएप नंबर आ रहा होगा, इस पे तुम डायरेक्टली मैसेज कर सकते हो और बता सकते हो तुम्हें जो भी चाहिए। जो भी हमारी प्रिंटिंग कॉस्ट है, पोस्टल सर्विसेज है, उसी कॉस्ट में हम तुम्हें भेज देंगे। तुम जहां भी हो, wherever in India, India के बाहर नहीं, इंडिया में जहां पे भी हो हम भेज देंगे, ठीक है भाई, ओके। अब और हम बात करें, इधर हमने 42 क्वेश्चन कंफर्म कर लिए है ना, 42 और प्लस और देखते हैं और कहां तक हम जा पा रहे हैं, इतना ही सिलेबस करके, इतने से सिलेबस करके कहां तक पहुंच पा रहे हैं इसको देख रहे हैं, राइट। अभी कोऑर्डिनेट तो मैंने पूरा ही छोड़ दिया है, पूरा कोऑर्डिनेट छोड़ रखा है, सिर्फ इतना सिलेबस में कहां पहुंच रहा है। सेट थियरी से मिनिमम 2 क्वेश्चन, परमुटेशन कॉम्बिनेशन से मिनिमम 3 क्वेश्चन, ट्रिग्नोमेट्री से मिनिमम 10 क्वेश्चन, मिनिमम 10 क्वेश्चन ट्रिग्नोमेट्री से, राइट। स्टैटिस्टिक्स से 5 क्वेश्चन, लॉग से 1 से 2 क्वेश्चन, एक ही मान लो, कितने हो गए बच्चों, ये तुम्हारे पास आ गया 15, 20, 21। तो इतना सा भी काम किया तुमने तो तुम 63 क्वेश्चंस, और ये 63 नहीं थे, राइट, ये ये तो मैं इतना सिलेबस बता रहा हूं, this will at least touch 80 questions, remember that, minimum 80 होगा, maybe it will go beyond 80 और ये तुम्हारा 90 तक चला जाएगा आउट ऑफ 120 क्वेश्चंस। तो ये जो तुम्हारे पास 80 के आसपास क्वेश्चंस हैं, जिसमें तुम अगर 60 प्लस भी स्कोर कर लेते हो तो तुम्हारा श्योर शॉट रिटर्न में पेपर 2 के लिए तुम क्वालिफाई हो जाओगे। तुम्हें पता ही होगा कि अगर तुमने मैथमेटिक्स में कट ऑफ नहीं क्लियर किया, तुम्हारा जीएटी चेक भी नहीं होता है। I hope you know that, ठीक है। So maths is important, whether you are from mathematics background or you are not from mathematics background, you have to give its due weightage. जो weightage है, जो उसकी importance यूपीएससी ने बनाई है, तुम्हें वो importance देनी पड़ेगी, सीधी बात ये है, ठीक है। सो प्लीज मेक श्योर कि आप अभी बोर्ड पे 100% फोकस्ड हैं, right, you are 100% focused towards your boards. एक बार जब तुम्हारा बोर्ड खत्म हो जाए, राइट, जो बातें मैंने बताई हैं उसके सिर्फ पीवाईक्यूज NDA से करना और टेस्ट देना। अभी बोर्ड पैटर्न पे टेस्ट दो, जैसे ही बोर्ड खत्म हो तुरंत NDA पैटर्न के ऑफलाइन टेस्ट देना शुरू करना, right. Go for offline test, I emphasize this, मैं इसको स्ट्रांगली एम्फेसाइज कर रहा हूं, ऑफलाइन टेस्ट ही देना, ठीक है बच्चों। इसके बाद और कोई समस्या है, you can always get in touch with me, आप कमेंट्स कीजिए, टेलीग्राम पे जुड़िए, वहां अपनी बातें बताइए, पूछिए, whatever best is possible from my side, I will always keep doing it, ठीक है। So with that I think we should stop it here. Video कितने मिनट की हो गई भाई? Almost more than 20 minutes, that that will be all and let's meet in the next class. दस बज के दस मिनट पे रेगुलरली मिल रहे हैं। धन्यवाद, खूब अच्छे से मेहनत कीजिए, ध्यान रखिएगा सफलता के लिए मेहनत करना बहुत जरूरी है और सही दिशा में मेहनत का होना बहुत जरूरी है, राइट। आप सफल सिर्फ और सिर्फ तभी हो सकते हैं जब आपने मेहनत की है और सही दिशा में की है। सिर्फ मेहनत करने से सफलता नहीं मिल पाएगी, मेहनत करो और सही दिशा में करो। Direction has to be very good. So thank you, wish you all the best. जय हिंद, जय भारत, टेक केयर।